हेलो दोस्तों, मेरा नाम है आकाश और स्वागत है आप सबका Pabbly Hindi में। सो, आज की हमारे इस वीडियो में हम सीखेंगे कि कैसे हम हमारे स्कूल में होने वाले जो इवेंट्स है, जो एक्टिविटीज है, उनके अपडेट जो है हमारे सभी Students को as a WhatsApp message send कर सकते हैं। सो, यहाँ पे हम किस तरीके की मैसेज की बात कर रहे हैं पहले हम वो जान लेते हैं। सो, यहाँ पे जो मैसेज Send करेंगे वो कुछ इस तरीके का होगा जिसमें हम मेंशन कर सकते हैं हमारे इवेंट की डिटेल्स, इवेंट का नेम, इवेंट की डेट एंड टाइम और बाकी कुछ डिटेल्स जो आप Send करना चाहें। सो, आप जान लेते हैं कि इस तरीके का मैसेज Send करने के लिए, इस automation को सेटअप करने के लिए हमें क्या करना होगा। सो, यहाँ पे जिस automation की हम बात कर रहे हैं उसमें जैसे ही हम हमारे गूगल शीट में एक नई इवेंट, एक नए अपकमिंग इवेंट की जो डिटेल्स है, जो डेटा है वो ऐड करेंगे तो Automatically वो डेटा ऐड करते ही हमारे सभी Students के नंबर पे एक WhatsApp मैसेज Send हो जाएगा उस इवेंट से रिलेटेड अपडेट्स के साथ। वो सेम अपडेट्स, वो सेम डेटा जो हमने गूगल शीट्स में ऐड किया है। सो, कुछ इस तरीके का automation सेटअप करने के लिए हमें गूगल शीट्स और WhatsApp इन दोनों को ही आपस में इंटीग्रेट करना होगा। लेकिन हम सभी जानते हैं कि इन दोनों का ही आपस में कोई डायरेक्ट कनेक्शन, कोई नेटिव इंटीग्रेशन नहीं है। तो हमारी इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आज हम जिस सॉफ्टवेयर का यूज करेंगे उसका नाम है Pabbly Connect. Pabbly Connect basically एक automation एंड इंटीग्रेशन सॉफ्टवेयर है जिसकी हेल्प से हम गूगल शीट्स और WhatsApp इन दोनों को ही आपस में इंटीग्रेट करेंगे और ये पूरा automation सेटअप करेंगे। साथ ही साथ इस automation की मैं आपको सबसे खास बात बता दूं कि इस automation को सेटअप करने के लिए आपको किसी भी तरीके की कोडिंग स्किल्स या प्रोग्रामिंग नॉलेज का होना जरूरी नहीं है। एक नॉन टेक्निकल यूजर भी इस पूरे automation को बहुत ही इजीली सेटअप कर सकता है। तो चलिए दोस्तों, अब मैं आपको ले चलता हूं मेरी स्क्रीन पे और आपको बताता हूं कि कैसे हम ये अमेजिंग सा automation सेटअप कर सकते हैं।
तो जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं, हम आ चुके हैं Pabbly Connect के डैशबोर्ड पे और इस डैशबोर्ड पे हम आए हैं अपने Pabbly अकाउंट में लॉगिन करके। अगर आप भी Pabbly पे अपना फ्री अकाउंट क्रिएट करना चाहते हैं तो आए अपने ब्राउजर में यहाँ सर्च करें P A B B L Y Pabbly dot com और Pabbly dot com पे आते ही साइन अप फ्री इस बटन पे क्लिक करके महज दो मिनट में आप भी Pabbly पे अपना फ्री अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं। सो Pabbly Connect के डैशबोर्ड पे आने के बाद हम यहाँ क्लिक करेंगे क्रिएट वर्कफ्लो पे और देंगे इस वर्कफ्लो को एक नाम। तो एग्जाम्पल के लिए मैं अपने इस वर्कफ्लो को नाम देता हूँ Google Sheets to WhatsApp, Google Sheets to WhatsApp school event notifications या फिर स्कूल इवेंट अलर्ट्स। इस मैंने वर्कफ्लो को नाम दिया है Google Sheets to WhatsApp school event alerts और क्लिक करेंगे क्रिएट पे। सो क्रिएट पे क्लिक करते ही यहाँ पे ओपन हो चुका है हमारे पास हमारा वर्कफ्लो और इस वर्कफ्लो में हमें यहाँ दो विंडोज दिखाई देती है, एक है ट्रिगर विंडो, दूसरी है एक्शन विंडो। सो ट्रिगर और एक्शन बेसिकली वो दोनों कॉन्सेप्ट्स है, वो दोनों प्रिंसिपल्स है जिस पे ये पूरा automation काम करता है। जिसमें ट्रिगर कहता है व्हेन दिस हैपन्स, यानी कि जब ऐसा हो, और एक्शन कहता है डू दिस, यानी कि ऐसा करे।
सो, आज के हमारे इस वीडियो के यूज़ केस में जब भी हमारे गूगल शीट्स में एक नई इवेंट की डिटेल्स, एक नई इवेंट का डेटा ऐड हो, तो Automatically हमारे दूसरी गूगल शीट में जिन भी Students का डेटा, उनकी कॉन्टैक्ट डिटेल्स हमारे पास मौजूद है, उन सभी को WhatsApp पे उस हमारे इवेंट के न्यू अपकमिंग इवेंट की जो डिटेल्स है as a WhatsApp message alert जो है Send करे। तो सबसे पहले हम आएंगे अपने ट्रिगर विंडो की तरफ और चूज ऐप में यहाँ सर्च करेंगे आज का हमारा पहला एप्लीकेशन जो है गूगल शीट्स। तो यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले जिस गूगल शीट में हम हमारे अपकमिंग स्कूल इवेंट की जो डिटेल्स है, जो डेटा ऐड करेंगे, उस गूगल शीट को आप कनेक्ट करेंगे Pabbly Connect के साथ, ताकि जैसे ही हम हमारे गूगल शीट के एक नई रो में एक नए इवेंट की डिटेल्स उसका डेटा ऐड करें तो वो डेटा हमारे पास Pabbly Connect में यहाँ पे रिसीव हो जाए। एंड then वो डेटा ऐड करते ही Automatically हमारी दूसरी गूगल शीट में जिसमें हमारे स्टूडेंट की डिटेल्स है, स्टूडेंट का डेटा है, उसमें मौजूद जितने भी सारे Students हैं, हज़ारों Students को एक साथ उनके मेंशन किए गए नंबर पर एक WhatsApp मैसेज उस इवेंट के अलर्ट के साथ Send हो जाए। सो चूज ऐप में यहाँ गूगल शीट सेलेक्ट करने के बाद हम आएंगे ट्रिगर इवेंट पे और यहाँ सेलेक्ट करेंगे न्यू और अपडेटेड स्प्रेडशीट रो। सो अपना ट्रिगर इवेंट सेलेक्ट करते ही Pabbly Connect ने दिया हमें एक वेबहुक यूआरएल। अब इस वेबहुक यूआरएल की हेल्प से हम हमारी जो इवेंट वाली गूगल शीट है उसे और Pabbly Connect को आपस में कनेक्ट करेंगे। एक कनेक्शन का प्रोसेस हम कैसे करेंगे ये आप इसके नीचे दिए गए हेल्प टेक्स्ट में यहाँ पे इंस्ट्रक्शंस में पढ़ सकते हैं। सो, लेकिन इस वीडियो में यहाँ पे मैं आपको डायरेक्टली ले चलता हूँ मेरी उस अपकमिंग इवेंट्स वाले, अपकमिंग स्कूल इवेंट्स वाले गूगल शीट पे, और वहाँ चल के आपको बताता हूँ कि कैसे हम इस वेबहुक यूआरएल की हेल्प से गूगल शीट्स का डेटा Pabbly Connect में कलेक्ट करेंगे। सो, यहाँ पे ये है वो गूगल शीट जो मैंने अपने स्कूल के अपकमिंग इवेंट्स के डिटेल्स के लिए ऐड की है। सो, यहाँ पे इस गूगल शीट में ऐड हो रही न्यू रो का डेटा हम Pabbly Connect में कलेक्ट करना चाहते हैं। सो, इस गूगल शीट में हम जाएंगे यहाँ पे एक्सटेंशंस पे, हवर करेंगे एड ऑन्स पे और क्लिक करेंगे गेट एड ऑन्स पे। गेट एड ऑन्स पे क्लिक करते ही दोस्तों हमारे पास ओपन हो चुका है गूगल वर्कस्पेस मार्केट प्लेस। यहाँ हम आएंगे सर्च ऐप पे और यहाँ सर्च करेंगे Pabbly Connect webhooks, P A B B L Y, Pabbly Connect webhooks. तो जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं कि Pabbly Connect webhooks ये एड ऑन मैंने अपनी गूगल शीट्स में ऑलरेडी इंस्टॉल कर लिया है। आप यहाँ से इस एड ऑन को अपनी गूगल शीट्स में इंस्टॉल करें और इसे इंस्टॉल करने के बाद एक बार अपनी गूगल शीट्स को रिफ्रेश ज़रूर करें। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट स्टेप है। सो अपने गूगल शीट्स को रिफ्रेश करने के बाद हम वापस आएंगे एक्सटेंशंस पे और हम देख सकेंगे कि Pabbly Connect webhooks ये एड ऑन हमें दिखाई दे रहा है। हम इस पर हवर करेंगे और क्लिक करेंगे इनिशियल सेटअप पे। इनिशियल सेटअप पे क्लिक करते ही हमारे पास यहाँ पे एक डायलॉग बॉक्स ओपन हुआ है जो हमसे बेसिकली दो चीज़ें पूछ रहा है। एक है वेबहुक यूआरएल, दूसरा ट्रिगर कॉलम। सो वेबहुक यूआरएल में हम वो सेम वेबहुक यूआरएल एंटर करेंगे जो Pabbly Connect ने दिया था। यहाँ से इस वेबहुक यूआरएल को करेंगे कॉपी और हमारी अपकमिंग स्कूल इवेंट वाली जो गूगल शीट में शीट है वहाँ पे करेंगे इस वेबहुक यूआरएल को पेस्ट। Then ये हमसे पूछ रहा है ट्रिगर कॉलम। सो ये आपका ऑब्वियस सवाल होगा कि ये ट्रिगर कॉलम क्या है। तो मैं आपको बता दूं, ट्रिगर कॉलम बेसिकली हमारे गूगल शीट्स का आखिरी डेटा एंट्री कॉलम होता है जिसमें हमारा डेटा एग्जिस्ट करता है।
तो जैसा कि आप बैकग्राउंड में इस गूगल शीट में देख सकते हैं कि इस मेरी अपकमिंग स्कूल इवेंट वाली जो गूगल शीट है, इसमें मैंने बेसिकली सिर्फ तीन कॉलम्स क्रिएट किए हैं। एक है इवेंट के नेम का, दूसरा है इवेंट की डेट का और तीसरा है नोटिस की डेट का। सो इवेंट नेम में जो हमारा न्यू इवेंट है उसका नेम एंटर करेंगे, इवेंट डेट पे किस डेट पे वो इवेंट है, किस डेट पे वो फंक्शन है, वो डेट ऐड करेंगे और नोटिस डेट पे किस डेट पे हम ये गूगल शीट में जो है हमारे इवेंट की डिटेल्स ऐड कर रहे हैं, किस डेट पे हम मैसेज Send कर रहे हैं, वो डेट ऐड करेंगे। सो यहाँ पे जो कॉलम सी है वो मेरा ट्रिगर कॉलम होगा दोस्तों, क्योंकि ये आखिरी डेटा एंट्री कॉलम है जिसमें मेरा डेटा एग्जिस्ट करता है। कॉलम सी के बाद किसी भी कॉलम में मेरा कोई भी डेटा एग्जिस्ट नहीं करता। सो यहाँ पे मैं ट्रिगर कॉलम में सिलेक्ट करता हूँ column C and then click करेंगे सबमिट पे। तो सबमिट पे क्लिक करते ही हमने सक्सेसफुली हमारी अपकमिंग स्कूल इवेंट्स वाली जो गूगल शीट थी उसे Pabbly Connect के साथ कनेक्ट कर दिया है। इसके बाद हम जाएंगे एक्सटेंशंस पे, एक बार फिर से जाएंगे Pabbly Connect वेबहुक्स पे और क्लिक करेंगे सेंड ऑन इवेंट पे। सो सेंड ऑन इवेंट पे सिलेक्ट करते ही हम इस एड ऑन को हमारे गूगल शीट को बताते हैं कि जैसे ही हमारी इस गूगल शीट में हमारे ट्रिगर रो कॉलम तक एक नई रो में डेटा ऐड होगा, यानी कि जैसे यहाँ पे हम एक हम एक नया डेटा ऐड करेंगे हमारे ट्रिगर कॉलम तक, तो उस डेटा के ऐड होते ही उस नई रो में इंस्टेंटली तुरंत ही उस नए ऐड हुए डेटा को Pabbly Connect को Send करें। सो, यहाँ पे हमने सक्सेसफुली हमारे स्कूल अपकमिंग स्कूल इवेंट की जो गूगल शीट थी उसे Pabbly Connect के साथ कनेक्ट कर दिया है। अब हमें हमारे इस स्कूल इवेंट वाले शीट में एक टेस्ट इवेंट, एक टेस्ट फंक्शन, एक डमी फंक्शन की डिटेल्स एंटर करनी है ताकि हमारे गूगल शीट में ऐड हो रहे इस इवेंट का जो डेटा है इसे हम Pabbly Connect में कलेक्ट कर सकें। सो, ऐसा करने के लिए हम स्क्रॉल करके नीचे आएंगे और यहाँ पे हम देखेंगे कि यहाँ हमें एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है वेटिंग फॉर वेबहुक रिस्पॉन्स, यानी कि Pabbly Connect इस वेबहुक यूआरएल के थ्रू कुछ डेटा, कुछ रिस्पॉन्स रिसीव करने के लिए वेट कर रहा है। तो इस गूगल शीट में हम एंटर करते हैं एक टेस्ट इवेंट की details. For example school event का जो नेम है वो हम नेम दे देते हैं एनुअल फंक्शन। स्कूल का एनुअल फंक्शन है, जस्ट अ सेकेंड। इवेंट का जो डेट है वो हम लेते हैं for example thirtieth of December twenty twenty one and then जो नोटिस डेट है, जिस डेट पर हम नोटिस इशू कर रहे हैं, वो फॉर एग्जांपल हम आज की डेट कंसिडर करते हैं twenty fourth of December twenty twenty one. Okay, तो अभी अभी हमारी हमारी अपकमिंग स्कूल इवेंट वाली जो गूगल शीट थी उसमें हमने एक नई रो में एक नए इवेंट की डिटेल्स ऐड की है। इस इवेंट का नाम है एनुअल फंक्शन, स्कूल का एनुअल फंक्शन हो रहा है। जो इवेंट की डेट है वो है थर्टीएथ ऑफ दिसंबर 2021 और जिस डेट पे हम ये नोटिस इशू कर रहे हैं वो डेट है आज के date for example twenty fourth of December twenty twenty one. So अभी अभी हमारी इस गूगल शीट में हमने एक नई रो में इवेंट का डेटा ऐड किया है। अब हम चलते हैं Pabbly Connect पे और वहाँ चल के देखते हैं कि क्या Pabbly Connect ने इस नई रो में ऐड हो रहे इवेंट का जो डेटा है वो कलेक्ट किया है या नहीं। तो हम आते हैं Pabbly Connect पे और जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं रिस्पॉन्स रिसीव में अभी अभी वो सेम डेटा जो हमने अपने गूगल शीट में जिस न्यू इवेंट का डेटा ऐड किया था, उस इवेंट का डेटा हमें सक्सेसफुली यहाँ पे Pabbly Connect पे रिसीव हो चुका है। सो यहाँ पे हमारे पास है same event name, same event date और सेम नोटिस डेट। सो यहाँ पे हमारे इस automation को सेटअप करने का जो फर्स्ट स्टेप था वो हमने सक्सेसफुली कंप्लीट कर लिया है, जिसमें हमारे हमने हमारे जो School Events की जो गूगल शीट थी उसे Pabbly Connect के साथ एक वेबहुक यूआरएल के थ्रू कनेक्ट किया। एंड then उस इवेंट में हमने एक टेस्ट इवेंट, एक डमी इवेंट की डिटेल्स ऐड की एक नई रो में, ताकि उस नई रो में ऐड हो रहा जो डेटा है उसे हम Pabbly Connect में कलेक्ट कर सकें। इसके बाद अब हम स्क्रॉल करके नीचे आते हैं और आगे बढ़ते हैं अपनी सेकंड स्टेप की तरफ, जिसमें जो हमारी Students का डेटा है, स्टूडेंट की जो कॉन्टैक्ट डिटेल्स है, जिन्हें हम ये इवेंट के जो अलर्ट मैसेज है WhatsApp पे वो Send करना चाहते हैं, उस गूगल शीट में हम Students का जो डेटा है और उनके कॉन्टैक्ट नंबर है, उस डेटा को अब हम Pabbly Connect में यहाँ पे कलेक्ट करेंगे। ऐसा करने के लिए हम स्क्रॉल करके नीचे आएंगे हमारी एक्शन विंडो पे और चूज ऐप में यहाँ सर्च करेंगे आज का हमारा दूसरा एप्लीकेशन जो है गूगल शीट्स एक बार फिर से। सो यहाँ पे एक्शन इवेंट में भी क्योंकि हमारे जो Students का डेटा है वो गूगल शीट्स में मौजूद है, तो हम एक बार फिर से सेलेक्ट करेंगे गूगल शीट्स। Then ये हमसे पूछ रहा है एक्शन इवेंट। तो एक्शन इवेंट के नीचे ड्रॉप डाउन में हमें कई सारे एक्शन इवेंट्स के ऑप्शन दिखाई देते हैं, जिसमें से हम सेलेक्ट करेंगे गेट रोज और क्लिक करेंगे कनेक्ट पे। कनेक्ट पे क्लिक करते ही Pabbly Connect हमसे अब हमारा गूगल शीट्स अकाउंट कनेक्ट करने के लिए कह रहा है। यहाँ सेलेक्ट करेंगे ऐड न्यू कनेक्शन और क्लिक करेंगे कनेक्ट विद गूगल शीट्स पे। सेलेक्ट करेंगे अपना गूगल शीट्स अकाउंट, स्क्रॉल करके नीचे आएंगे और क्लिक करेंगे कंटिन्यू पे। सो कंटिन्यू पे क्लिक करते ही हमने सक्सेसफुली अपना Google Sheets account Pabbly Connect के साथ कनेक्ट कर दिया है। इसके बाद हम स्क्रॉल करके नीचे आएंगे तो यहाँ हमें हमें कुछ ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं, जिसमें से पहला ऑप्शन है सिलेक्ट स्प्रेडशीट। तो सिलेक्ट स्प्रेडशीट के नीचे ड्रॉप डाउन में हमें यहाँ कई सारे स्प्रेडशीट्स के ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं। ये सारे सेम वही स्प्रेडशीट्स है जो मैंने ऑलरेडी अपने गूगल शीट्स अकाउंट में क्रिएट किए हैं। सो इन सभी स्प्रेडशीट में से जिस स्प्रेडशीट का डेटा हम यहाँ पे कलेक्ट करना चाहते हैं उस स्प्रेडशीट का नाम है A B C school students data. So ये हमारे इस स्प्रेडशीट में हमारे जो भी Students हैं जिन्हें हम WhatsApp पे अलर्ट Send करना चाहते हैं उनका डेटा मौजूद है। तो A B C school student data इस स्प्रेडशीट को हम यहाँ Pabbly Connect में सिलेक्ट करते हैं। ये रही वो शीट। Then ये हमसे पूछ रहा है सेलेक्ट शीट। तो मेरी इस स्प्रेडशीट में, इस गूगल शीट में सिर्फ एक ही शीट है जो है शीट वन। तो हम इसे एज it is रहने देते हैं, इसमें कोई भी चेंजेस नहीं करेंगे। एंड एट लास्ट ये हमसे पूछ रहा है रेंज, कि इस गूगल शीट में, स्प्रेडशीट में किस रेंज का डेटा हम Pabbly Connect में कलेक्ट करना चाहते हैं। सो यहाँ पे हम स्प्रेडशीट पे आते हैं और यहाँ पे हम देखेंगे कि मेरे पास सिर्फ छः स्टूडेंट का डेटा मैंने यहाँ पे फॉर एग्जांपल इस वीडियो के लिए ऐड कर रखा है।
तो जो भी हमारी रेंज होगी, जो भी हमारा पहला सेल होगा जिसमें हमारा डेटा है, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं रेंज के सेक्शन पे कि ए टू ये पहला सेल है जिसमें हमारा डेटा है, ऑल द वे आखिरी सेल तक जिसमें हमारा डेटा है। तो यहाँ पे हम इससे सिलेक्ट करना स्टार्ट करेंगे और जितने भी रेंज में हमारा Students का डेटा है उस रेंज को हम सेलेक्ट करेंगे। तो यहाँ पे हमने पूरा जो डेटा है हमारा सेलेक्ट कर लिया है। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं A two colon D seven, ये होगी हमारी इस गूगल शीट की रेंज, जिस रेंज का डेटा हम Pabbly Connect में कलेक्ट करना चाहते हैं। तो अगर आप कंप्लीट रेंज का पूरी गूगल शीट का डेटा कलेक्ट करना चाहते हैं तो अपनी कंप्लीट रेंज सेलेक्ट करें, या फिर आप किसी स्पेसिफिक नंबर ऑफ Students तक की डेटा कलेक्ट करना चाहते हैं तो आप उस अकॉर्डिंग यहाँ पे अपनी रेंज सेलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ से इस रेंज को हम करेंगे कॉपी और Pabbly Connect में करेंगे इस रेंज को पेस्ट। तो यहाँ पे हमने रेंज तो एंटर कर दी है, लेकिन आप देखेंगे कि रेंज हमने एंटर की है सेल ए टू से डी सेवन तक, सेल ए टू से डी सेवन तक। सो, इस automation को थोड़ा फ्यूचर प्रूफ बनाने के लिए, और अगर आप अपनी इस गूगल शीट में कुछ नए Students का डेटा ऐड करते हैं अगली रो में, उन Students को भी अपने अगले इवेंट के जो डिटेल्स है, जो अलर्ट मैसेजेस है WhatsApp पे, वो Send करने के लिए हमारे इस रेंज में से जो डी सेवन के साथ जो हमारा रो नंबर है, इस रो नंबर को हम यहाँ पे डिलीट कर देंगे। तो यहाँ पे जो हमारी एक्चुअल रेंज होगी जो हम एंटर करेंगे वो होगी सेल ए टू से all the way column D तक, लेकिन हमने नीचे जो रो नंबर है वो हमने यहाँ पे एंटर नहीं किया है, यानी कि जो Pabbly Connect डेटा कलेक्ट करेगा वो आखिरी रो तक क्या करेगा जिसमें Students का डेटा मौजूद है। सो पूरा डेटा यहाँ पे Pabbly Connect कलेक्ट करेगा। सो यहाँ पे अपनी रेंज एंटर करने के बाद हम क्लिक करेंगे save and send test request पे। तो save and send test request पे क्लिक करते ही हम यहाँ देखेंगे कि हमारे गूगल शीट्स में मौजूद जो हमारा डेटा था वो एक पूरा डेटा हमारे पास यहाँ पे Pabbly Connect में रिसीव हो चुका है। लेकिन ये जो डेटा हमें रिसीव हुआ है ये हमें रिस्पॉन्स में हर सेल का डेटा अलग-अलग इंडिविजुअली रिसीव हुआ है, लेकिन हम चाहते थे कि हमें एक टाइम पे एक रो का एक स्टूडेंट का डेटा कलेक्टिवली मिले। तो एक टाइम पे हम एक स्टूडेंट के एक रो के डेटा को यहाँ पे प्रोसेस करना चाहते थे, ना कि हर एक सेल का इंडिविजुअल डेटा यहाँ पे कुछ इस तरीके से चाहते थे। तो यहाँ पे इस में से इस डेटा को कलेक्टिव फॉर्मेट में रिसीव करने के लिए जो सिंपल रिस्पॉन्स का बटन है इसे हम टर्न ऑफ करेंगे, स्क्रॉल करके नीचे आएंगे, क्लिक करेंगे save and send test request पे। तो सिंपल रिस्पॉन्स का बटन ऑफ करने के बाद जो हमें रिस्पॉन्स रिसीव हुआ है यहाँ पे, इसमें हम देखेंगे कि हमारे गूगल शीट का जो डेटा था वो हमें कलेक्टिवली रिसीव हो चुका है एरे फॉर्मेट में। तो जो पूरा डेटा, जो रेंज हमने सेलेक्ट की थी, उस पूरे रेंज का डेटा हमें यहाँ पे Pabbly Connect में रिसीव हो चुका है। लेकिन ये जो डेटा है ये अभी भी रो वाइज फॉर्मेट में नहीं है, एक टाइम पे एक रो का डेटा हमें रिसीव नहीं हुआ है, कलेक्टिवली पूरी रो का डेटा एरे फॉर्मेट में रिसीव हुआ है। तो इस एरे फॉर्मेट के डेटा को कॉमा सेपरेटेड वैल्यूज में कन्वर्ट करने के लिए हम यहाँ पे यूज़ करेंगे Pabbly Connect के एक फीचर का, एक टूल का, जिसका नाम है इटरेटर। हम स्क्रॉल करके नीचे आएंगे, क्लिक करेंगे यहाँ ऐड एक्शन स्टेप पे और चूज ऐप में यहाँ सर्च करेंगे इटरेटर।
सो इटरेटर बाय Pabbly, ये Pabbly Connect का एक मॉड्यूल है, एक फीचर है जिसकी हेल्प से हम इस एरे फॉर्मेट के डेटा को कॉमा सेपरेटेड वैल्यूज़ में कन्वर्ट करेंगे एंड then एक एक करके जो इटरेटर से हमें रिस्पॉन्स रिसीव होगा उसमें हम एक टाइम पे सिर्फ एक रो के डेटा को प्रोसेस करेंगे। सो, यहाँ पे हम स्क्रॉल करके नीचे आएंगे और हम देखेंगे कि जैसे ही हमने चूज़ ऐप में इटरेटर सेलेक्ट किया तो चूज़ एरे में इसने Automatically डिटेक्ट कर लिया है वो रिस्पॉन्स जो हमें एरे फॉर्मेट में रिसीव हुआ है। तो ये जो रिस्पॉन्स था इसका लेबल था रिस्पॉन्स रिजल्ट। इस रिस्पॉन्स को इसने Automatically डिटेक्ट कर लिया है। हम सिंपली क्लिक करेंगे save and send test request पे। तो save and send test request पे क्लिक करते ही हमें यहाँ पे एक रिस्पॉन्स रिसीव हुआ है जिसमें हम देख सकते हैं कि हमें हमारे गूगल शीट में मौजूद एक रो का, स्पेसिफिकली एक, एक रो का एक स्टूडेंट का जो डेटा है वो यहाँ पे रिसीव हो चुका है। सो यहाँ पे चूज एरे में एक नीचे हेल्प टेक्स्ट में कुछ लिखा था, हम इसे एक बार पढ़ते हैं। The response include the first expanded data set as value which can be mapped in further step. At the time of workflow execution, it will process all the values one by one. So जो हमें रिस्पॉन्स रिसीव हुआ है, ये हमारे गूगल शीट में जो हमें डेटा कैप्चर किया था, जो रेंज सेलेक्ट की थी, उसमें पहले रिस्पॉन्स का पहली रो का डेटा रिसीव हुआ है। लेकिन जब एक्चुअल रियल टाइम में ये वर्कफ्लो एग्जीक्यूट होगा तो ये इटरेटर जो है एक एक करके सारी रोज का जो डेटा है उससे प्रोसेस करेगा। सो, हमने हमारी इटरेटर की हेल्प से, हमारे गूगल शीट्स के एक्शन इवेंट और इटरेटर की हेल्प से हमने हमारे गूगल शीट्स में मौजूद जो Students का डेटा था, जिन्हें हम WhatsApp पे हमारे इवेंट के अलर्ट मैसेजेस Send करना चाहते थे, वो भी रिसीव हो चुकी है। अब फाइनली वक्त आ गया है WhatsApp मैसेज Send करने का। सो WhatsApp मैसेज Send करने के लिए हम स्क्रॉल करके नीचे आएंगे, एक आखिरी बार क्लिक करेंगे इस ऐड एक्शन स्टेप के बटन पे एंड then choose app में यहाँ सर्च करेंगे 360 डायलॉग। सो यहाँ पे दोस्तों मैं आपको एक इंपॉर्टेंट बात बता दूं कि WhatsApp हमें डायरेक्टली मैसेज Send करने की परमिशन नहीं देता, इसलिए इस वीडियो में हम यूज़ करेंगे 360 डायलॉग का, जिसके पास WhatsApp के ऑफिशियल एपीआई का एक्सेस है। सो 360 डायलॉग की हेल्प से हम हमारे स्टूडेंट जो या फिर उनके जो पेरेंट्स हैं उनके नंबर पर डायरेक्टली WhatsApp मैसेज Send कर सकते हैं हमारे अपकमिंग स्कूल इवेंट की डिटेल्स के साथ। सो चूज ऐप में WhatsApp by 360 dialog select करने के बाद हम आएंगे एक्शन इवेंट पे और यहाँ सेलेक्ट करेंगे Send Template Message और क्लिक करेंगे कनेक्ट पे। कनेक्ट पे क्लिक करते ही Pabbly Connect हमसे कह रहा है 360 डायलॉग अकाउंट कनेक्ट करने के लिए। तो यहाँ हम सेलेक्ट करेंगे add new connection and then Pabbly Connect हमसे पूछ रहा है हमारे 360 डायलॉग अकाउंट की एपीआई की और डोमेन। सो आपका ऑब्वियस सवाल होगा ये एपीआई की और डोमेन हमें कैसे मिलेगी। हम इसके नीचे दिए गए हेल्प टेक्स्ट को पढ़ते हैं। यहाँ लिखा है enter API key here. You can create API key in your 360 Dialog account. Log into your 360 Dialog account, move to WhatsApp account page from the left sidebar and click on Generate API key button. तो यह हमें कह रहा है कि हम अपने 360 डायलॉग अकाउंट के डैशबोर्ड पे जाए, वहाँ लॉगिन करें और वहाँ जाके इन सभी स्टेप्स को फॉलो करें ताकि हमें अपनी एपीआई की और डोमेन मिल सके।
तो चलिए दोस्तों, मैं आपको डायरेक्टली ले चलता हूँ मेरे 360 डायलॉग अकाउंट के डैशबोर्ड पे और वहाँ चल के आपको बताता हूँ कि कैसे हम इस एपीआई की और डोमेन को कलेक्ट करेंगे। सो यहाँ पे मैंने ओपन कर रखा है 360 डायलॉग का डैशबोर्ड और अपने इस डैशबोर्ड पे मैं आया हूँ मेरे 360 डायलॉग अकाउंट में लॉगिन करके। अगर आप भी 360 डायलॉग पे अपना अकाउंट क्रिएट करना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिलेगी, जिस पर क्लिक करके आप भी 360 डायलॉग को एक्सेस कर सकते हैं, वह अपना अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं और उस अकाउंट से क्रिएट उस लिंक से अकाउंट क्रिएट करके 360 डायलॉग की जो सर्विसेज है वो एक काफ़ी अफोर्डेबल प्राइस पे, रेगुलर प्राइस से काफ़ी कम प्राइस पे अवेल कर सकते हैं, यूज़ कर सकते हैं। सो अपने डैशबोर्ड पे आने के बाद हम यहाँ लेफ्ट साइड पे आएंगे, क्लिक करेंगे WhatsApp अकाउंट्स पे। WhatsApp अकाउंट्स पे क्लिक करते ही हमें यहाँ राइट साइड पे एक बटन दिखाई देता है जनरेट एपीआई की का। तो जनरेट एपीआई की के इस बटन पे क्लिक करते ही आपको रिसीव हो जाएगी आपके 360 डायलॉग अकाउंट की एपीआई की और डोमेन। उस सेम एपीआई की और डोमेन को आप यहाँ एंटर करें और क्लिक करें सेव पे। साथ ही साथ मैं आपको एक और बात बता दूं कि एपीआई की जनरेट करने का जो प्रोसेस है ये आपको सिर्फ एक बार करना है। देन आप अपनी उस सेम एपीआई की के साथ अपने 360 डायलॉग अकाउंट के साथ अलग-अलग कनेक्शन सेटअप कर सकते हैं। सो यहाँ पे इस वीडियो में मैं अपनी पुरानी जो एपीआई की है जो मैंने पहले जनरेट की थी उसे ही यूज़ करता हूँ। क्लिक करूँगा सेलेक्ट एग्जिस्टिंग कनेक्शन पे और क्लिक करता हूँ सेव पे। तो सेव पे क्लिक करते ही हमने सक्सेसफुली जो है हमारा 360 डायलॉग अकाउंट Pabbly Connect के साथ कनेक्ट कर दिया है। इसके बाद यहाँ पे हमसे पूछ रहा है टेम्पलेट, और टेम्पलेट के नीचे ड्रॉप डाउन में हमें यहाँ कई सारे ऑप्शंस दिखाई दे रहे हैं। सो यहाँ पे आपको ऑब्वियस सवाल होगा ये टेम्पलेट क्या है और ये ऑप्शंस हमें क्यों दिखाई दे रहे हैं। सो टेम्पलेट कुछ नहीं दोस्तों, सिंपली वो WhatsApp मैसेज होता है जो हमारे यूजर्स को हम Send करना चाहते हैं। और ये जो नीचे ड्रॉप डाउन में हमें टेम्पलेट्स दिखाई दे रहे हैं ये सारे सेम वही टेम्पलेट्स हैं जिन्हें मैंने अपने 360 डायलॉग अकाउंट में क्रिएट किया है और उन्हें अप्रूव कराया है। सो WhatsApp मैसेजेस पे स्पैमिंग को अवॉइड करने के लिए पहले हमें 360 डायलॉग पे एक टेम्पलेट क्रिएट करना होता है हमारे WhatsApp मैसेज का, एंड देन उस टेम्पलेट को अप्रूव कराना होता है फेसबुक से, जो कि WhatsApp की पेरेंट कंपनी है। और एक बार वो टेम्पलेट अप्रूव हो जाए तो हम उस टेम्पलेट के थ्रू हमारे यूजर्स को, यानी कि इस वीडियो के यूज केस के अकॉर्डिंग हमारे स्कूल के जो Students हैं उनके नंबर पे डायरेक्टली जो School Events के जो नोटिफिकेशन है, अलर्ट्स है, as a WhatsApp message send कर सकते हैं। सो यहाँ पे हम वापस आएंगे 360 डायलॉग पे और क्लिक करेंगे मैनेज टेम्पलेट्स पे। सो मैनेज टेम्पलेट्स पे क्लिक करते ही आप यहाँ देख सकते हैं वो सभी टेम्पलेट्स जो मैंने अपने 360 डायलॉग अकाउंट में क्रिएट किया है वो हमें यहाँ दिखाई दे रहे हैं। ये सारे सेम वही टेम्पलेट्स हैं जिनकी लिस्ट हमें Pabbly Connect में दिखाई दे रही है। अगर आप चाहे तो मैनेज टेम्पलेट्स पे ऐड टेम्पलेट इस बटन पे क्लिक करके अपने रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग अपना टेम्पलेट क्रिएट कर सकते हैं। सो टेम्पलेट क्रिएशन का जो प्रोसेस है उससे रिलेटेड और 360 डायलॉग से रिलेटेड सारी डिटेल्स के साथ एक डिटेल्ड वीडियो की लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, जिस पे क्लिक करके मैं आपको सजेस्ट करूंगा उस वीडियो को देखें ताकि आप भी जान सके 360 डायलॉग के बारे में सारी डिटेल्स, सारी इन्फॉर्मेशन।
सो, इन सभी टेम्पलेट्स में से आज हमारे इस वीडियो में जो हमारे स्कूल के इवेंट्स है उसके जो अलर्ट मैसेजेस है WhatsApp पे Send करने के लिए जिस टेम्पलेट का हम यूज़ करेंगे उस टेम्पलेट का नाम है स्कूल अंडरस्कोर इवेंट्स। इस टेम्पलेट को हम ओपन करके देखते हैं। तो जैसा कि मैंने आपको बताया था दोस्तों कि टेम्पलेट कुछ नहीं, सिंपली वो WhatsApp मैसेज होता है जो हमारे यूज़र्स को हम Send करना चाहते हैं। तो कुछ इस तरीके का मैसेज मैं हमारे स्कूल इवेंट से रिलेटेड जो है हम अपने Students को Send करना चाहते हैं। और आप देखेंगे दोस्तों कि इस मैसेज में, इस टेम्पलेट में मैंने यहाँ डबल कर्ली ब्रैकेट्स के बीच में कुछ नंबर्स ऐड कर रखे हैं। यहाँ है वन, यहाँ है टू और यहाँ पे है थ्री। सो आपका ऑब्वियस सा सवाल होगा कि ये मैंने डबल कर्ली ब्रैकेट्स के बीच में नंबर्स क्यों ऐड कर रखे हैं और ये क्या है। तो यहाँ मैं आपको बता दूँ कि जो नंबर्स ऐड कर रखे हैं मैंने, ये बेसिकली कुछ बॉडी फील्ड्स है, कुछ वेरिएबल्स हैं। आसान शब्दों में समझा जाए तो जो बॉडी फील्ड्स है ये कुछ बदलने वाली वैल्यूज़ है जिन्हें हम अपने टेम्पलेट को अप्रूव कराने के बाद इन बॉडी फील्ड्स को बदल के इनकी जगह कुछ और टेक्स्ट ऐड कर सकते हैं। जैसा कि हम इस वीडियो में आगे देखेंगे यहाँ पे notice ABC public school Bhopal, Bhopal के बाद जो हमारा पहला बॉडी फील्ड है इसमें हम ऐड करेंगे हमारे अलर्ट की डेट की किस डेट पे हम ये WhatsApp मैसेज Send कर रहे हैं। Then ये मैसेज कहता है dear students this is to notify that our school is organising a, and then जो यहाँ पे दूसरी बॉडी फील्ड है, बॉडी फील्ड टू है, यहाँ पे हम ऐड करेंगे हमारे इवेंट का, हमारे फंक्शन का name which will be held on, and then यहाँ पे ऐड करेंगे हमारे इवेंट की date. We want maximum participation from the students. All the willing students are hereby requested to be a part of the event by submitting names to their respective class teachers. Best of luck, Vice Principal. So कुछ इस तरीके का मैसेज आज हम Send करेंगे। अगर आप चाहें तो अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से कोई और WhatsApp मैसेज, कोई और टेम्पलेट भी क्रिएट कर सकते हैं और उसमें अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से जो बॉडी फील्ड्स है, जो वेरिएबल्स है, वो ऐड कर सकते हैं। तो स्कूल अंडरस्कोर इवेंट्स इस टेम्पलेट को हम यहाँ Pabbly Connect में सेलेक्ट करते हैं। तो यहाँ नीचे ड्रॉप डाउन पे हम क्लिक करेंगे, यहाँ उस टेम्पलेट को हम सेलेक्ट सर्च करते हैं स्कूल अंडरस्कोर इवेंट्स, सेलेक्ट करेंगे हमारा टेम्पलेट। सो अपना टेम्पलेट सेलेक्ट करने के बाद नेम स्पेस और लैंग्वेज कोड, इन दोनों ही फील्ड्स को ये Automatically डिटेक्ट कर लेता है, तो हम इनमें कोई भी चेंजेस नहीं करेंगे और डायरेक्टली आएंगे रेसिपिएंट मोबाइल नंबर पे। तो रेसिपिएंट मोबाइल नंबर की इस फील्ड पे हमें एंटर करना है हमारे स्टूडेंट का WhatsApp नंबर, जिन पे हम ये WhatsApp मैसेज Send करना चाहते थे। तो जो हमारे स्टूडेंट के कॉन्टैक्ट नंबर है, WhatsApp नंबर है, वो मौजूद थे हमारे स्कूल स्टूडेंट डेटा इस गूगल शीट पे। एंड then इस गूगल शीट का जो डेटा था वो हमने यहाँ पे Pabbly Connect में कलेक्ट किया था। एंड then iterator की हेल्प से उस एरे फॉर्मेट के डेटा को कॉमा सेपरेटेड वैल्यूज़ में एक टाइम पे एक रो के डेटा को एक्सट्रैक्ट किया था। तो यहाँ से जो मोबाइल नंबर है हमारे स्टूडेंट का, इस सेम नंबर को अब हमें मैप करना है यहाँ पे रेसिपिएंट मोबाइल नंबर की फील्ड पे। और ये जो मैपिंग का प्रोसेस है दोस्तों, ये काफ़ी सिंपल है। हम सिंपली रेसिपिएंट मोबाइल नंबर के नीचे दी गई इस फील्ड पे यहाँ क्लिक करेंगे और इटरेटर से जो हमें रिस्पॉन्स रिसीव हुआ है वहाँ से हमारे Students का जो WhatsApp नंबर है जो हमारे गूगल शीट में मौजूद था, उस सेम नंबर को यहाँ पे मैप कर देंगे।
इसके बाद इसके नीचे दिए गए हेल्प टेक्स्ट को पढ़ते हैं। यहाँ लिखा है enter the recipient mobile number with country code, example this. So यहाँ पे जो हमें मोबाइल नंबर मैप करना है वो प्लस साइन और कंट्री कोड के साथ करना है, लेकिन जो गूगल शीट में हमारे पास मोबाइल नंबर मौजूद है वो सिर्फ टेन डिजिट्स के मोबाइल नंबर है। यहाँ पे कंट्री कोड जो है वो मिसिंग है। सो मैं मैनुअली जो हम, हम जैसे कि इंडिया में है तो मैं मैनुअली हमारे इंडिया का जो कंट्री कोड है जो है प्लस नाइन वन वो इस रेसिपिएंट मोबाइल नंबर के पहले ऐड कर देता हूँ। तो यहाँ पे हमारे पास है plus nine one and then ten digits का मोबाइल नंबर। सो अपना रेसिपिएंट मोबाइल नंबर मैप करने के बाद ये हमसे पूछ रहा है बॉडी फील्ड वन, फील्ड टू और फील्ड थ्री। सो यहाँ पे इन बॉडी फील्ड्स में हमें वो डेटा ऐड करना है जो हमने बॉडी फील्ड्स करी, यहाँ पे जो बॉडी फील्ड्स हमने अपने टेम्पलेट में क्रिएट की थी। तो जो बॉडी फील्ड वन थी उस पर हम हमारे जिस डेट पे हम अलर्ट सेंड कर रहे हैं, जिस डेट पे हम WhatsApp मैसेज सेंड कर रहे हैं, उसकी डेट ऐड करना चाहते थे। तो जो अलर्ट की डेट है, नोटिस की डेट है, इवेंट की डेट है, वो हमारे पास इस गूगल शीट में अपकमिंग स्कूल इवेंट जिसमें हम इवेंट की डिटेल्स डाल रहे थे उस गूगल शीट में मौजूद थी। तो और इस गूगल शीट का जो डेटा है, जो रिस्पॉन्स है, वो हमें रिसीव हुआ था Pabbly Connect में। सो Pabbly Connect में रिसीव हुई उस सेम गूगल शीट के रिस्पॉन्स में से हमारी जो नोटिस डेट है उस डेट को हम यहाँ पे मैप कर देंगे। हम सिंपली मैपिंग का प्रोसेस सेम स्टेप्स फॉलो करेंगे, इस फील्ड पे क्लिक करेंगे और नीचे ड्रॉप डाउन में जो हमें ट्रिगर में न्यू गूगल शीट में न्यू और अपडेटेड स्प्रेडशीट रोज में जो हमारे इवेंट की वाली शीट थी उस शीट का जो डेटा रिसीव हुआ था उसमें से हमारे जो नोटिस डेट है उसे यहाँ पे मैप कर देते हैं। देन ये हमसे पूछ रहा है body field, body field two, तो बॉडी फील्ड टू में हमें ऐड करना था हमारे टेम्पलेट के अकॉर्डिंग हमारे इवेंट का नेम। सो इवेंट का जो नेम है वो भी हमें यहाँ पे रिसीव हुआ था गूगल शीट से, तो यहाँ पे हम क्लिक करेंगे और जो ड्रॉप डाउन में जो हमें इवेंट का नेम यहाँ पे रिसीव हुआ था उस नेम को मैप कर देते हैं और सेम प्रोसेस फॉलो करेंगे बॉडी फील्ड थ्री के लिए। सो बॉडी फील्ड थ्री में हमें हमारे जिस डेट पे हमारा इवेंट है उस इवेंट की डेट ऐड करनी है। सो यहाँ पे हम क्लिक करेंगे बॉडी फील्ड थ्री पे और ड्रॉप डाउन में से जो इवेंट की डेट है उसे हम मैप कर देंगे। सो यहाँ पे 360 डायलॉग के एक्शन इवेंट पे अपना टेम्पलेट सेलेक्ट करने के बाद और रेसिपिएंट मोबाइल नंबर के साथ सभी बॉडी फील्ड्स का रिक्वायर्ड डेटा मैप करने के बाद, एंटर करने के बाद हम क्लिक करेंगे save and send test request पे। तो save and send test request पे क्लिक करते ही हमें यहाँ पे एक रिस्पॉन्स रिसीव होता है जो कि हमें एक पॉजिटिव रिस्पॉन्स दिखाई देता है। ये रिस्पॉन्स हमें बता रहा है कि जो रेसिपिएंट मोबाइल नंबर हमने यहाँ पे मैप किया था इस नंबर पे सक्सेसफुली एक WhatsApp मैसेज सेंड हो चुका है, वो भी हमारे सिलेक्ट किए गए टेम्पलेट के अकॉर्डिंग। तो चलिए दोस्तों, अब हम डायरेक्टली चलते हैं इस नंबर के मेंशन किए गए WhatsApp अकाउंट पे और व्हाट्स वहाँ जाकर के देखते हैं कि क्या सच में हमें उस नंबर पे कोई WhatsApp मैसेज रिसीव हुआ है या नहीं। तो हम आते हैं WhatsApp अकाउंट्स पे और जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं वो सेम नंबर, वो सेम स्टूडेंट का नंबर जो हमारे गूगल शीट में मौजूद था पहले स्टूडेंट का, सत्यम शाह इस स्टूडेंट का, इस सेम स्टूडेंट के नंबर पे हमने सक्सेसफुली एक WhatsApp मैसेज सेंड कर दिया है। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं ये मैसेज कहता है notice ABC public school Bhopal twenty fourth of twelve twenty twenty one, यानी कि जो हमारी इवेंट की नोटिस डेट थी जो हमने गूगल शीट में एंटर की थी वो same date. Dear students, this is to notify that our school is organizing a annual function which will be held on 30th of December 2021. So यहाँ पे हमारे पास है वो सेम डेट, सो वो सेम इवेंट डेट जो हमने अपने गूगल शीट में एंटर की थी।
देन ये मैसेज कहता है we want maximum participation from the students, all the willing students are hereby requested to be the part of event by submitting names to their respective class teachers. Best of luck vice principal. So same template message दोस्तों जो हमने 360 डायलॉग में क्रिएट किया था, उस सेम टेम्पलेट का एक मैसेज हमने सक्सेसफुली हमारे गूगल शीट में जो स्टूडेंट का डेटा मौजूद है उनके नंबर पर सेंड कर दिया है। यानी कि हमने देखा कि इस पूरी वीडियो में ये जो automation हमने सेटअप किया है ये सक्सेसफुली काम कर रहा है। सो यहाँ पे इस automation को सेटअप करने के बाद क्यों ना एक बार इस automation को रियल टाइम में टेस्ट किया जाए। सो जैसा कि हमारे इस automation का ट्रिगर था जो था कि हमारी इस गूगल शीट में अपकमिंग स्कूल इवेंट्स, जिस गूगल शीट में हम इवेंट की डिटेल्स एंटर कर रहे हैं, इस गूगल शीट में हम जैसे एक इवेंट की डिटेल्स ऐड करेंगे, डेटा ऐड करेंगे, तो Automatically हमारे जो कॉन्टैक्ट्स वाली स्टूडेंट के डेटा वाली जो कॉन्टैक्ट डिटेल वाली गूगल शीट है, इसमें मौजूद सभी Students को के नंबर पे एक WhatsApp मैसेज सेंड हो जाएगा। तो हम इसे एक बार रियल टाइम में टेस्ट करने के लिए हमारे इस गूगल शीट में एक और न्यू इवेंट की जो डिटेल्स है वो ऐड करते हैं। ओके, सो इस, इस गूगल शीट में मैंने एंटर की एक न्यू रो में एक न्यू इवेंट की डिटेल्स। इस इवेंट का नाम है स्पोर्ट्स डे। स्पोर्ट्स डे का इवेंट है स्कूल में एंड जो इवेंट की डेट है वो है फिफ्थ ऑफ जनवरी 2022 और जिस डेट पे हम नोटिस सेंड कर रहे हैं, जो नोटिस डेट है वो है twenty fifth of December twenty twenty one। जो नोटिस डेट है इस डेट पे हम नोटिस आउट कर रहे हैं इस इवेंट से रिलेटेड। अब जैसे ही दोस्तों हमने हमारी इस गूगल शीट में एक नई रो में एक इवेंट की डिटेल्स, एक इवेंट का डेटा ऐड किया, Automatically हम देखेंगे कि जो इन Students की डिटेल्स हमारे इस गूगल शीट में मौजूद थी, इन सभी के नंबर पे Automatically एक WhatsApp मैसेज तुरंत ही सेंड हो जाएगा। तो यहाँ पे हमारा जो पहला स्टूडेंट है वो है सत्यम शाह। इस यूज़र के नंबर के WhatsApp अकाउंट पे चल के देखते हैं कि क्या हमें इस स्टूडेंट के नंबर पे कोई WhatsApp मैसेज इस इवेंट के अलर्ट के साथ रिसीव हुआ है या नहीं। तो आते हैं WhatsApp अकाउंट पे और जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं अभी अभी इस स्टूडेंट के नंबर पे हमें एक WhatsApp मैसेज रिसीव हुआ है जो कहता है notice ABC public school Bhopal. And then यहाँ पे हमारे जो पास जो अलर्ट डेट है, जो नोटिफिकेशन की डेट हमने एंटर की थी वो थी इवेंट की date twenty fifth of December twenty twenty one, वो सेम इवेंट नोटिस डेट जो हमने यहाँ पे अपनी गूगल शीट में एंटर की थी। देन इसके बाद हम वापस आएंगे इस मैसेज पे, तो ये कहता है dear students, this is to notify that our school is organising a sports day. तो यहाँ पे हमारे पास है उस सेम इवेंट का नेम। देन ये टेम्पलेट कहता है which will be held on fifth of January twenty twenty one, तो सेम डेट जो हमने गूगल शीट में यहाँ पे एंटर की थी। देन आगे ये मैसेज कहता है we want maximum participation from from the students, all the willing students are hereby requested to be a part of the event by submitting names to their respective class teachers. So यहाँ पे दोस्तों हमने हमारे पास है वो सेम टेम्पलेट मैसेज जो हमारी 360 डायलॉग में हमने क्रिएट किया था। सो, इस automation को हमने रियल टाइम में टेस्ट करके देखा है दोस्तों कि इस वीडियो में जो पूरा automation हमने सेटअप किया है ये सक्सेसफुली काम कर रहा है। तो चलिए अब हम वापस लौटते हैं Pabbly Connect पे और यहाँ आके एक बार ब्रीफ में समझते हैं कि हमने ये पूरा automation कैसे सेटअप किया। सो, हम सभी टैब्स को करते हैं मिनिमाइज ओके, तो सबसे पहले हमारे Pabbly Connect में और यहाँ से मिले एक वेबहुक यूआरएल की हेल्प से हमने हमारी जो गूगल शीट थी जिसमें हम इवेंट की डिटेल्स, इवेंट का डेटा ऐड कर रहे थे, उस गूगल शीट को Pabbly Connect के साथ कनेक्ट किया, ताकि जब भी हमारी उस गूगल शीट की एक नई रो में हम एक नई इवेंट की डिटेल्स उसका डेटा ऐड करें तो वो डेटा Automatically हमारे पास Pabbly Connect में रिसीव हो जाए। उसके बाद हमारे एक्शन इवेंट पे हमने अपनी जो गूगल शीट अकाउंट थी, जिस गूगल शीट में हमारे Students का डेटा था जिन्हें हम WhatsApp पे मैसेज Send करना चाह रहे थे, उस गूगल शीट को कनेक्ट किया Pabbly Connect के साथ। और जो भी हमारे स्टूडेंट की डिटेल्स थी, उस स्टूडेंट के कॉन्टैक्ट नंबर्स थे जिन्हें हम WhatsApp पे हमारे इवेंट के अलर्ट जो है वो Send करना चाहते थे एज अ मैसेज, तो उन सभी डेटा को Pabbly Connect में हमने कलेक्ट किया। लेकिन जो गूगल शीट से हमें डेटा रिसीव हुआ था वो रिसीव हुआ था एरे फॉर्मेट में। तो iterator of Pabbly, Pabbly Connect के इस मॉड्यूल, इस फीचर की हेल्प से हमने उस एरे फॉर्मेट के डेटा को कॉमा सेपरेटेड वैल्यूज में कन्वर्ट किया, चेंज किया और इसमें से स्पेसिफिकली एक रो का, एक स्टूडेंट का जो डेटा है वो एक टाइम पे एक्सट्रैक्ट करके लिया। एंड एट लास्ट उस पूरे डेटा को हमें Send किया 360 डायलॉग को, ताकि 360 डायलॉग की हेल्प से हम हमारे Students के नंबर पे जो हमारे स्कूल की अपकमिंग इवेंट्स है उनके alert as a WhatsApp message send कर सके। तो सिर्फ यही एप्लीकेशंस नहीं दोस्तों, Pabbly Connect की हेल्प से आप मल्टीपल एप्लीकेशंस को एक दूसरे के साथ इंटीग्रेट कर सकते हैं और अपने बिजनेस को ऑटोमेट कर सकते हैं। और हाँ, एक और ज़रूरी बात, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिलेगी जिस पे क्लिक करके आप इस सेम वर्कफ्लो को अपने Pabbly Connect अकाउंट पे क्लोन कर सकते हैं और इस वर्कफ्लो को फ्री में यूज़ कर सकते हैं।
किसी भी तरीके के हेल्प, फीडबैक या क्वेरीज के लिए आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं forum dot Pabbly dot com पर। अगर आज का ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और automation और इंटीग्रेशन से रिलेटेड ऐसे ही कुछ ऑसम वीडियोस के लिए Pabbly Hindi को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें। सो आज के इस वीडियो के लिए इतना ही दोस्तों, थैंक यू.